दोस्तों, आज हमारे पास ये hyundai company का एक इन्वर्टर आया है जो कि स्क्वायर वेव इन्वर्टर है। इसमें problem क्या है उसको समझेंगे, उसको डायग्नोस करेंगे, उस problem को सोल्व करेंगे, उस problem को रिजोल्व करेंगे। और इतना सब हम करेंगे तो आप लोगों को इसमें काफी कुछ सीखने को मिलेगा। जो मेरे दोस्त रिपेयरिंग करते हैं या रिपेयरिंग करना चाहते हैं या इस तरह की problem के ऊपर उनका इंटरेस्ट होता है, ट्रबल शूटिंग का, रिपेयरिंग का उनका इंटरेस्ट है, तो उनको काफी कुछ यहाँ पे सीखने को मिलेगा। अगर पॉसिबल हो तो वीडियो को स्किप ना करें। problem क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूं। सबसे पहले सिंगल बैटरी का ये इन्वर्टर है, पॉजिटिव मैंने यहाँ पे लगा दिया है, नेगेटिव मैं यहाँ पे लगाऊंगा। आपको देखना है इसके अंपेयर मीटर पे, ये डिजिटल पैनल मीटर है, यहाँ पे बैटरी का करंट ये शो करेगा। जैसे ही मैं पॉजिटिव नेगेटिव को यहाँ कनेक्ट करता हूं, यानी कि बैटरी को कनेक्ट करता हूं, तो इसका अंपेयर आप नोट करें 142 अंपेयर कनेक्ट करते ही, और ये काफी हीट भी हो गया है। 142 एम्पेयर फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, यानी कि शायद एक सेकंड के लिए गया होगा, लेकिन ये हीट हो गया है। फिर से लगा के दिखाता हूं आपको, 91 एम्पेयर, 136 एम्पेयर, और ये हीट हो गया यहाँ पे। अब ये जो बैटरी से करंट लेता है दोस्तों, अब इसके क्या-क्या रीजन हो सकते हैं। इसका एक रीजन ये हो सकता है कि इसका Transformer शॉर्ट हो। दूसरा रीजन ये हो सकता है कि इसके मोस्फेट शॉर्ट हो। तीसरा रीजन, कभी-कभी किस केसेस में ऐसा भी मिला है कि एससीआर भी शॉर्ट हो, तो इस तरह की समस्या ये कर सकता है। लेकिन दोस्तों अगर मोस्फेट शॉर्ट होता है तो करंट के साथ में इसकी जो पीसीबी है, इसकी जो वर्किंग है, उसमें से आवाज आती है, डर ऐसे करके एक आवाज आती है अगर मोस्फेट के चैनल शॉर्ट हो, नॉर्मली एक तरफ के। अगर Transformer शॉर्ट हो तो उसको हम सीरीज से चेक कर सकते हैं। मोस्फेट को आप विजुअली भी चेक कर सकते हैं, मल्टीमीटर से भी चेक करते हैं। मोस्टली हम एक बार देख लेते हैं, मल्टीमीटर इससे विजुअली देख लेते हैं। यहाँ पे जो आपके मोस्फेट हैं वो बिल्कुल यहाँ पे साफ आपको दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल साफ हैं। कोई भी किसी तरीके का इसके अंदर जो है कि फटे हों, मोस्फेट बस्ट हों, इस तरह की कोई यहाँ पे सिम्टम्स दिखाई नहीं दे रहे। विजुअली अगर हम देख के इसको परखने की कोशिश करें तो इस तरफ से देखेंगे तो इस तरफ के मोस्फेट भी बिल्कुल साफ हैं, कोई इसके अंदर ऐसा लग नहीं रहा कि इसके मोस्फेट बस्ट होंगे या खराब होंगे। अब हम क्या करेंगे, नॉर्मली हम क्या करते हैं कि विजुअली चेक करते हैं, मल्टीमीटर से चेक करते हैं, Transformer को भी हम सीरीज पे चेक कर लेते हैं। तो कई बार हम Transformer को अगर पहले चेक करने लगते हैं कि सबसे पहले Transformer को ही चेक कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे इसके जो कनेक्शन है वो यहाँ पे ओपन है, तो सीरीज का यूज करते हैं हम। सीरीज बल्ब की मदद से हम इसको Transformer को चेक करते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूं और Testing में क्या नहीं आपको करना है, कैसे करना है, किस चीज का आपको ध्यान रखना है, वो मैं बता देता हूं आपको। यहाँ पे मेरे पास ये सीरीज की अरेंजमेंट है, ये यहाँ पे इसको मैं सीरीज के अरेंजमेंट को यहाँ लगा लेता हूं, और ये मेरी सीरीज अरेंजमेंट का यहाँ पे ये देखिए, ये सीरीज अरेंजमेंट के लिए मैंने ट्वीजर बनाई हुई है कि अगर ये Transformer शॉर्ट होगा तो ये आपका जो बल्ब है वो ग्लो हो जाएगा और पूरी ब्राइटनेस के साथ ये ग्लो होगा। पहले मैं न्यूट्रल और 125 पे लगाऊंगा तो अगर ओके होगा तो इसकी ब्राइटनेस जो बल्ब की है वो कम होगी, सीरीज में कम ग्लो करेगा। अगर ये शॉर्ट होगी तो ये पूरे तरीके से बल्ब ग्लो करेगा। मैं यहाँ पे चेक करके दिखाता हूं आपको। ये लगाया मैंने 125 पे और न्यूट्रल पे। ये बल्ब जो है दोस्तों ये पूरी ब्राइटनेस के साथ यहाँ पे ग्लो हो रहा है, यानी कि हो सकता है कि Transformer शॉर्ट हो। फिर क्या करेंगे हम, आपका 125 और 200 के बीच में लगाएंगे तो भी आपकी ब्राइटनेस कम ग्लो होनी चाहिए, लेकिन यहाँ पे भी ये पूरी ब्राइटनेस के साथ ग्लो हो रहा है। अब क्या करते हैं कि न्यूट्रल और 200 वाली टेपिंग के साथ हम इसको चेक करेंगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे भी ये पूरी ब्राइटनेस के साथ ये बल्ब जो है ग्लो हो रहा है। यानी कि ये जो सिम्टम्स हैं ये आपके दोस्तों Transformer के खराब होने के सिम्टम्स हैं। अगर ये तीनों टेपिंग पे एक दूसरे के साथ अगर पूरी ब्राइटनेस के साथ बल्ब ग्लो होता है तो इसका मतलब ये करंट ले रहा है, इसीलिए आपका जो सीरीज का जो बल्ब है 200 वाट का वो आपका ग्लो हो गया है पूरी ब्राइटनेस के साथ। लेकिन हमें ये चेक करना होता है तो उसके लिए हमारी एक दो कंडीशंस हैं। पहली कंडीशन क्या है कि अगर ऐसे ही आप चेक करेंगे, हालांकि हमने बैटरी यहाँ पे निकाली हुई है, लेकिन फिर भी अगर ऐसे चेक करेंगे तो कोई ओके Transformer भी इस तरह की दिक्कत दिखाएगा। क्यों दिखा सकता है? दिखाएगा मतलब दिखा सकता है। पहले तो इस कनेक्टर को निकाल दें, फिर आप चेक करें, फिर मैं चेक कर लेता हूं एक बार। लेकिन अभी भी ये पूरी ब्राइटनेस के साथ दोस्तों यहाँ पे ग्लो हो रहा है। ये देखिए न्यूट्रल और 200 पे भी पूरी ब्राइटनेस के साथ ग्लो हो रहा है। अभी भी हमने क्या गलती की है उस गलती को भी देख लेते हैं। अब ये गलती की है कि हमने ड्रेन वायर यहाँ पे ओपन नहीं की है। मल्टीमीटर से मैं चेक करके दिखा देता हूं कि ड्रेन वायर की वजह से भी ऐसा हो सकता है। ड्रेन वायर की वजह से मतलब अगर आपकी पीसीबी में कोई दिक्कत हो और उस केस में भी ऐसा हो सकता है। मैंने डायोड मोड पे इसको कर लिया है, मल्टीमीटर को डायोड मोड पे कर लिया है, और ये देखिए यहाँ पे जैसे ही कोई चीज शॉर्ट होगी तो ये जीरो जीरो दिखाएगा। मैं दोनों की जो ड्रेन वायर होती है, ड्रेन वायर इसलिए बोलते हैं क्योंकि मोस्फेट का ड्रेन दोनों चैनल का इस पे कनेक्टेड होता है और दोनों ये वायर जो है Transformer से आती हैं। दोस्तों मैंने जैसे ही लगाया तो ये जीरो जीरो दिखा रहा है, यानी कि जो ये मोटे वाली वायर हैं इन दोनों पे अगर मैं यहाँ पे ड्रेन पे लगाता हूं दोनों हीट सिंक पे तो ये जीरो जीरो दिखा रहा है। इसका मतलब यहाँ पे कोई ना कोई शॉर्टिंग है, और अगर Transformer की इस टेपिंग की शॉर्टिंग होगी तो प्राइमरी पे तो करंट लेगा ही है। अगर यहाँ पे शॉर्टिंग है तो प्राइमरी पे तो करंट लेगा ही। अब हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पे ओपन कर लेते हैं।
कि ये शॉर्टिंग दिखा कहाँ पे रहा है। इसको मैंने यहाँ से कर लिया ओपन। काफी कुछ सीखने को मिलेगा, आप देखते रहें वीडियो को। और बाकी वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके सभी वीडियो देख सकते हैं, जिसपे मैंने जो होम अप्लायंसेज हैं उनकी repairing डाली हुई है। आपका इंडक्शन है, स्टेबलाइजर है, एसएमपीएस है, पावर सप्लाई है, या आपका जो इंडक्शन है, जितने भी होम अप्लायंसेज होते हैं उन सभी के repairing के वीडियोज मैंने अपलोड किए हैं। स्टेप बाय स्टेप उनको आप सीख सकते हैं। मैंने इसकी दोनों वायर को ओपन कर दिया। अब मैं इस पीसीबी के ऊपर लगा के देखता हूं, सेम प्रोसेस फिर से करते हैं। आप मल्टीमीटर को देखें, लेकिन दोस्तों अभी भी ये जीरो जीरो दिखा रहा है, यानी कि ये दोनों हीटसिंक पे मैंने अगर चेक किया तो ये जीरो जीरो दिखा रहा है। इसका मतलब करंट तो ये लेगा ही, अगर यहाँ पे शॉर्टिंग है कोई तो ये करंट तो लेगा ही। लेकिन अब हम चेक करते हैं कि हमने इसको ओपन कर दिया, अब हमारा जो Transformer है वो अभी क्या दिखाता है सीरीज पे, ये देखिए। अब मैं लगाता हूं इसको न्यूट्रल पे, ये लगाया मैंने न्यूट्रल पे और ये लगाया 200 पे। 200 पे न्यूट्रल पे लगा दिया, हमारा जो बल्ब है वो ग्लो नहीं हुआ। 200 वाट का बल्ब जो है ग्लो नहीं होगा। अगर होगा भी किसी पुराने डिजाइन में Transformer के में तो माइनर सा बिल्कुल धीरे से ग्लो होगा, यहाँ पे नहीं हो रहा है। इसका मतलब Transformer हमारा बिल्कुल ठीक है। अब मैं चेक कराता हूं आपको न्यूट्रल पे और 125 पे, ये कम ब्राइटनेस से ग्लो होगा। ये देखिए इसकी ब्राइटनेस कम हो गई है, मतलब ये मान लीजिए काफी कम होगी, 50% से भी ये आपकी ब्राइटनेस इसकी कम हो गई है। तो इसका मतलब हमारा जो Transformer है वो तो ठीक है, problem हमारी पीसीबी में है। पहले हमने टेस्ट किया तो हमारा डाउट सीधा सीधा Transformer पे था, क्योंकि हमारा Testing का तरीका गलत था। पीसीबी के अंदर कोई फॉल्ट है तब भी Transformer शॉर्ट दिखा सकता है। सीरीज पे अगर आप चेक करेंगे तो इस कनेक्टर को निकाल दें और ड्रेन निकाल के उसके बाद ही आपको इसको चेक करना है। पहली बात ये ध्यान करने की है। अब इसमें क्या दिक्कत है, इस पीसीबी को बाहर निकाल के हम चेक कर लेते हैं। दोस्तों पीसीबी को हमने बाहर निकाल लिया है, ये पीसीबी बिल्कुल बाहर निकली हुई है। दोनों हीटसिंक पे अगर मल्टीमीटर को लगाएं डायोड मोड पे या कंटिन्यूटी पे लगा के, और ये जीरो जीरो दिखाए या बजर साउंड करे, कंटिन्यूटी दिखाए, तो इसका मतलब ये दोनों को यहाँ पे शॉर्ट दिखा रही है। ऐसे केस में हंड्रेड परसेंट श्योर है कि इसके दोनों तरफ के मोस्फेट शॉर्ट होंगे। यहाँ पे चेक करते हैं, ये मैंने लगाया यहाँ पे और आप मल्टीमीटर को देखें, ये देखिए जीरो जीरो दिखा रहा है यहाँ पे ये, यानी कि ये देखिए जीरो जीरो तीसरी लाइन पे लगा रहे हैं हम, पहली लेग पे लगाया गेट के साथ वो भी जीरो जीरो दिखा रहा है। इस तरफ के मोस्फेट हैं, दूसरी तरफ के चेक करेंगे तो भी आपको शॉर्ट मिलेंगे। देखिए ये भी जीरो जीरो है, बस्ट नहीं हुए हैं, फटे नहीं हैं, जले नहीं हैं, लेकिन शॉर्ट हो गए हैं। अगर हम इसको लगाएंगे यहाँ पे इस कंडीशन में तो कुछ समय के बाद या तो फ्यूज उड़ जाएंगे या तो फिर ये मोस्फेट जो हैं ये आपके बस्ट हो जाएंगे, ओपन हो जाएंगे। मोस्फेट के खराब होने की पहली कंडीशन यही होती है कि पहले मोस्फेट शॉर्ट होते हैं, फिर उस ज्यादा हीट की वजह से, क्योंकि ज्यादा करंट जाएगा तो वो ज्यादा हीट होंगे, उसके बाद या तो वो फट जाते हैं या फिर अंदर से ओपन हो जाते हैं। सेकंड स्टेज में वो ओपन होते हैं, यानी कि दोनों तरफ के मोस्फेट शॉर्ट होंगे तभी यहाँ पे दोनों पे ये जीरो जीरो दिखाएगा। एक तरफ के मोस्फेट अगर शॉर्ट होंगे तो करंट जरूर लेगा, लेकिन करंट कम लेगा, और करंट के साथ में एक जो है आवाज भी आपको हमिंग नॉइज भी आपकी Transformer से और इस Inverter से आएगी। तो इसका मतलब आपके एक तरफ के चैनल के मोस्फेट गए हैं। कोई आवाज नहीं आ रही है और सिंपल ये करंट ड्रॉ कर रहा है, तो इसका मतलब या तो Transformer में problem है या आपके दोनों तरफ के चैनल के मोस्फेट यहाँ पे शॉर्ट हो गए हैं। दोस्तों अब एक चैनल के मोस्फेट हमने यहाँ पे चेंज कर दिए हैं, ये वाले, और अब इनको मैं चेक करवा देता हूं आपको। डायोड मोड पे कर ले मल्टीमीटर को, और ये देखिए पॉइंट फोर और गेट के साथ दिखा रहे हैं पॉइंट फाइव, क्योंकि इस पे जीनर लगे होते हैं। एक तरफ ये दिखा रहा है आपका पॉइंट फोर, एक तरफ आपको दिखाएगा पॉइंट फाइव, क्योंकि जिनर इस पे लगे होते हैं। अगर अब हम चेक करेंगे तो ये देखिए ये जीरो जीरो ना दिखा के ये कोई वैल्यू आपको यहाँ पे दिखा रहा है, देखिए, क्योंकि अब एक तरफ के मोस्फेट ठीक हो गए हैं तो इसने कुछ वैल्यू यहाँ पे शो कर दी है। अगर मैं पोलरिटी चेंज करूंगा तो ये पॉइंट फोर फोर वन दिखा रहा है। अभी भी ये जो वैल्यू दिखा रहा है, क्यों? क्योंकि एक तरफ के हमने चेंज किए हैं, दूसरी तरफ के मोस्फेट अभी भी हमारे शॉर्ट हैं, उनको हमने चेंज नहीं किया है। ये देखिए इस तरफ के मोस्फेट अभी भी शॉर्ट हैं, इनको भी चेंज कर देंगे तो ये जो वैल्यू है ये भी आपको यहाँ पे दिखाई नहीं देगी। हम यहाँ पे इसको चेंज भी करके देख लेते हैं। दोस्तों अब हमने दोनों ही चैनल के मोस्फेट चेंज कर दिए हैं, इधर वाले भी और इस तरफ वाले भी। अब हम चेक करते हैं इसको, डायोड मोड पे कर लें, चेक कर लेते हैं हमारी मल्टीमीटर और प्रोब ठीक है, नहीं दिखा रहा कुछ भी, इधर भी ये नहीं दिखा रहे। यानी कि जब हमारे दोनों तरफ के मोस्फेट शॉर्ट थे तब वो आपका यहाँ पे कंटिन्यूटी शो कर रहा था। अब दोनों तरफ के जो चैनल के मोस्फेट हैं वो ठीक है, अब यहाँ कोई कंटिन्यूटी नहीं शो कर रहा है। अब इसकी पल्सीज आप चेक करके इसको अगर सेट करेंगे तो ये आपका Inverter यहाँ पे ठीक चल जाएगा। मैं भी फाइनल इसको यहाँ पे आपको चेक करके दिखा देता हूँ।
दोस्तों पीसीबी को हमने यहाँ पे माउंट कर दिया है, असेंबल इसके अंदर कर दिया है Inverter के अंदर। चेक करते हैं अब Inverter को। ये पॉजिटिव मैंने लगा दिया है, नेगेटिव यहाँ पे अभी लगा देता हूँ। ये बैकअप मोड पे आपका Inverter अब ये चल गया है, ये लोड है इसका। अब मेंस कनेक्ट कर देता हूं मैं इसकी, ये मेंस भी आ गई है। अभी ये चार्जिंग यहाँ पे शो नहीं कर रहा है क्योंकि hyundai और luminous का जो चार्जिंग है वो 15-20 सेकंड के बाद आता है, तो चार्जिंग एम्पेयर भी आ जाएगा। दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आते हैं तो उसको लाइक भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि आप लोगों को नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ये यहाँ पे चार्जिंग एम्पेयर भी आ गए हैं। बाकी वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पे जाके सभी जो अप्लायंसेज हैं उनकी रिपेयरिंग भी सीख सकते हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं तो थ्योरेटिकल प्लस प्रैक्टिकल के कॉम्बिनेशन वीडियोस आप स्टडी पॉइंट में जाके देख सकते हैं हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में। Thank you दोस्तों।